यदि आपका डॉक्टरी चेकअप हुआ होगा तो डॉक्टर ने आपसे यह सवाल भी अवश्य किया होगा कि पाद ठीक से आता है या नहीं। क्योंकि डॉक्टर जानता है कि पाद चेक करने की अभी तक कोई अल्ट्रासाउंड या एमआरआई जैसी मशीन नहीं बनी। यदि आपको दिन में चार बार और रात को लगभग दस बार अलग अलग तरह के पाद नहीं आते तो आपका सजना संवरना सब बेकार है, क्योंकि अंदर से आपका सिस्टम बिगड़ा हुआ है। यदि लीवर ही ठीक से काम नहीं कर रहा हो तो अन्य अंगों को पोषण कहाँ से मिलेगा? इसलिए पादने में संकोच न करें और खूब पादें, क्योंकि पादना बुरी बात नहीं है भाई। दोस्तों, पाद कितने प्रकार के होते हैं, क्या आप जानते हैं? नहीं जानते हैं तो चलो हम बता देते हैं। पाद पाँच प्रकार के होते हैं। पहला है भोपाद, अर्थात पादों का राजा। यह घोषणात्मक और मर्दानगी भरा होता है। इसमें आवाज़ में धमक ज़्यादा और बदबू कम होती है। जितनी ज़ोर की आवाज़, उतनी कम बदबू। दूसरा है शहनाई पाद। हमारे पूर्वजों ने इसे मध्यमा भी कहा है। इसमें से आवाज़ निकलती है ठे ठे या पू। तीसरा है खुरचनी पाद। इसकी आवाज़ पुराने कागज़ के सरसराहट जैसी होती है। यह एक बार में नहीं निकलता है, बल्कि एक के बाद एक कई पिर्र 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 की आवाज़ के साथ आता है। चौथा है तबला पाद। तबला पाद एक फट की आवाज़ के साथ आता है। यह अपने मालिक की इजाज़त के बगैर ही निकल जाता है। और अगर हम लोगों के बीच बैठे हों तो हास्य के पात्र बन जाते हैं। पांचवा है फुसकी पाद। यह एक निशब्द बदबू बम है। क्योंकि इसमें आवाज़ नहीं होती, इसलिए ये पास बैठे व्यक्ति को बदबू का गुप्त दान देता है। और दाता अपनी नाक को बंद करके नहीं पादने का दिखावा करता है। लेकिन आप कुछ ना बोलें, केवल जापानी कहावत जो बोला सो पादा याद रखें। इससे दाता स्वयं ही पकड़ में आ जाएगा। अब अपने पाद की श्रेणी निर्धारित करते हुए पाद का आनंद उठाइए और जमकर बेझिझक और खुलकर पादिए। और अंत में अपनी हँसी रोक पाओ तो बोलना। बहू बरामदे में बैठे ससुर के पास खाली चाय का कप लेने गई। तो कप लेने के लिए जैसे ही झुकी तो बहू का पाद निकल गया। बहू शर्म के मारे बिना कप उठाए ही वापस जाने लगी। तो ससुर ने आवाज़ लगाई, बहू यहाँ कुछ काम था या सिर्फ़ पादने ही आई थी?